यूक्रेन के कमांडर एंचीफ जनरल वालेरी जालुजनी ने वाशिंग्टन पोस्ट के इंटिव्यू में दावा किया कि यूक्रेन जंग जीतने वाले हतियार नहीं दिये जा रहे हैं जनरल वालेरी जालोजनी ने अमेरिका पर निशाना साथते हुए का कि यूकरेन को हर हवते एक लाक तोफ के गोले चाहिए लेकिन वो नहीं मिल पा रहे हैं जिसकी वज़ा से यूकरेन के हजार सैनिक हर हफते मारे जा रहे हैं हैरानी की बात यह है कि जनरल वालेरी अमेरिका पर यूक्रेन की हार कट ठीकर अपोरना चाह रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ अमेरिका के टॉप जनरल मार्क मिले दावा कर रहे हैं कि यूक्रेन का काउंटर अटैक बेहत खूनी हो चुका है। कि तो फ़र जेलन्स की जीत के दावे कर कैसे रहे हैं। आखिर 16 महीने की भीशन जंग के बाद राश्रपती जेलन्स की और यूक्रेनी सेना के कमांडर जनरल जालू जनी को ये क्यों कहना पड़ रहा है कि यूक्रेन अमेरिका की वज़े से हार रहा है। क्या वाकई में अमेरिका यूक्रेन को जंग जीतने वाले हथियार नहीं दे रहा है। मस्त पड़ा जनरल खून से लदपत यूक्रेन चार जून से अब तक ऐसी क्या वज़ा रही है कि यूक्रेनी सेना का रूस के खिलाफ काउंटर अटैक लगातार कमजूर पड़ता जा रहा है। आखिर अमेरिका के टॉप जनरल मार्क मिले को ये क्यों कहना पड़ा कि यूक्रेन के काउंटर अटैक में सिर्फ खून ही खून है जहां यूक्रेनी सेना को भारी नुक्सान हो रहा है। अमेरिका का धोखा यूक्रेन की मौत का तमाशा। 45 साल के जैलन्सकी जिस वक्त यूक्रेन के जनरल और कमांडरों से युद्ध का अपडेट लेते हैं। तो योक्रेनी जनरल और कमांडर जेलन्सकी के सामने एक ही रोना रोते हैं कि रूस को हराने और खदेडने के लिए जो हत्यार नैटो के 31 देशों ने मिल कर दिये हैं। उन हत्यारों से योक्रेन जंग नहीं जीत सकता है। हैरानी की बात तो ये है कि योक्रेन को 600 तरह के घादक हत्यार मिल चुके हैं जो लगभग 15 लाख करोड की कीमत के हैं। लेकिन उसके बावजूद योक्रेनी सेना के 49 साल के कमांडर इंचीफ जनरल जालूजनी का साफ कहना है कि योक्रेन को अभी वो हत्यार नहीं मिले हैं। जिसके दम पर रूस को हराया या खदेडा जा सकी है। अमेरिका का धोखा योक्रेन की मौत का तमाचा। योक्रेन सेना के कमांडर इंचीफ जनरल वालेरी जालूजनी ने अमेरिका की पोल खोल कर रखती है। जालूजनी का दावा है कि जंग जीतने वाले सबसे खातक हत्यार अब तक अमेरिका ने नहीं दिये हैं। जालू जनी ने यहां तक दावा किया है कि अमेरिका के जनरलों ने वादा किया था कि वो हफ्ते के साथ दन 24 गंटे लगातार योकरेन की हर तरह से मदद करेंगे लेकिन ऐसा बिलकुल भी नहीं है जनरल जालू जनी के मताबिक हर हफ्ते एक लाग तोट के गोलों की जरूरत की सेना को है लेकिन एक लाग गोले नहीं मिल रहे हैं जिसकी वज़ा से 1000 योकरेनी सैनिक मारे जा रहे हैं जालू जनी का यहां तक दावा है कि योकरेन को अभी तक एब 16 लड़ाकों विमानों के देने पर फाइनल फैसला नहीं लिया गया है जिसकी वज़े से काउंटर अटैक भूस के खिलाफ काफी दीमा चल रहा है जनरल वालेरी जालूजुनी का यहां तक दाबा है कि इसलिए योक्रेनी सेना को 500 मीटर यानि आधी किलो मीटर की दूरी पर खबजा घरने में काफी खून बहाना पड़ रहा है मस्ट बार ज'ंटर खून से लाथ पाथ योक्रेन नашої розвідки ГУР, зовнішньої розвідки, розвідки прикордонників, доповість керівника СБУ Дуже уважно аналізуємо кожен факт і будь-які перспективи по всім напрямкам Рішенням Ставки Головкому Залужному та Генералу Найво доручено посилити північний напрямок, щоб гарантувати спокій शायद Second World War के बार, ये ऐसा पहला युद्ध है, जहां एक देश यानी रूस 81 देशों से जंग कर रहा है नैटो के 31 और 55 के 50 देश मिलकर इस स्वक्त योक्रेन को अंधा धुंद हत्यार देने में जुटे है हालात ये हो गए हैं कि इस स्वक्त योक्रेन दुनिया का एकलोता ऐसा देश है, जो 600 तरह के हत्यारों के साथ रूस के खिलाप जंग कर रहा है यहां तक की दुनिया की सबसे ज़ादा एंटी टैंक मिसाइलें भी इस स्वक्त योक्रेन की पास पहुँच चुकी है लेकिन हैरानी की बात ये है कि जो योक्रेन दावा कर रहा है कि उसने रूस के 230,000 से ज्यादा सैनिकों को मार डाला है वो योक्रेन पूर्वी और दक्षनी योक्रेन से अब तक रूस को नहीं ख़देड पाया है योक्रेन का दावा है कि उसने रूस के लगभग 4000 टैंक, 7600 सी ज़ादा बक्तरबद, 3800 सी ज़ादा तो खाना और 318 लड़ा को दिमान को तबाह कर डाला है इस बीच अमेरिका ने शारों ही शारों में योक्रेनी सेना पर सवाल खड़े कर दिये हैं अमेरिका का साफ कहना है कि योक्रेन के काउंटर अटैक का कमजोर होना पूरी दुनिया को निराश कर रहा है वहीं अमेरिका के टॉप जनरल मार्क मिले ने योकरेन के काउंटर अटेक को ले कर क्या कहा जरा ये भी जान लीजे हिस्से पर कबजा करना चाह रहा है जनरल मार्क मिले ने वो अशिंटन में नैशनल ट्रेस कलब को बताया कि योगरेन का जवावी हमला लगातार आगे बढ़ रहा था जान बूज कर बहुत कटेन इलाकों में जंग की जा रही है यहां हर दिन 500 मीटर 1000 मीटर और 2000 मीटर के इलाके पर कबजे की जंगे हो रही है जो बेहत खुनी हो चुकी है मस्त पड़ा जंडर खुन से लटपत योगरेन कुछ डिफेंस एक्सपर्ट्स का यहां तक दाबा है कि योगरेन जंग को तब तक नहीं रोकना चाता है जब तक योगरेन को नैटो में शामिल नहीं कर लिया जाता है अगर योगरेन अभी रूस से शांती समझोता करता या फिर सरंडर करता है तो फिर नैटो के लिए ये बड़ा मुश्किल होगा कि हारे हुए, पिटे हुए और हाफते हुए योक्रेन को नैटो का मेंबर बनाया जाए। यही वज़ा है कि युद्ध बेहत लंबा चलेगा। अमेरिका के रक्षा लॉयड आस्टेन ने साफ कहा है कि युद्ध मेराथन की रेस की तरह लंबा चलेगा। थे चरह लंबाद क्या है कि युद्ध मेरा ठाष्ट अज़ आस्ट्सेड स्ट्सेट है करते हैं कि अब्राद का लिए का लिक लाग क्वा अपनाव साहित के चीज साहित बंगर को एता है तो रस्साइड का पेस्ट अगरा संग कर रुरी करता रुर्जाना है उनकींगा से नहीं नहीं नहींशने कि अगरा कर दोमध कर फिदार रूम्हारा। देफेंस एक्सपर्ट्स के मताबिक रूसी सेना पर योकरेन का काउंटर अटेक उसके लिए स्यूसाइड मिशन साबित होगा जोकि पुतिन के रूस ने पिछले पांच महीनों में जबरदस्त तयारी कर ली है इस वक्त हर महीने रूस लंबी दूरी की सत्तर से ज़ादा हाइपरसोनिक मेसाइलें बना रहा है जबकि रूस के पास रिजर्ब में 7000 टैंक मौजूद हैं जो योकरेन को पूरी तरक को चलने के लिए काफी है इसके अलावा सुखोई और मिक सिरीज के 700 से जादा फाइटर जेट और पॉमर योकरेन के शहरों के चीथड़े उड़ा रहे है ऐसे हालात में योकरेन का काउंटर अटैक वार एक्सपॉर्ट की समझ से बार है जबकी जेलंस्की का मानना है कि अगर अभी रुसी सेना पर काउंटर अटैक नहीं किया तो रूस कुछ हफतों में ही राजदानी की उपर भी कबजा कर लेगा जेलंस्की का यही डर और खौफ योकरेन के काउंटर अटैक की पोल खोल रहा है और भीज नहीं कि देक्न की अच्छकर बजय पहां है को अन्हेर नहीं को बजसें एम खconomार इसे नहीं, नहीं है, प्यज़ अब इसी से अंदासा लगा सकते हैं, कि अमेरिका, फ्रांस, ब्रितन, जर्मनी जैसे 31 नेटो देशों से ट्रेनिंग ले कराए, जो योग रेनी सैनिक इस वक्त रूस के खिलाब काउंटर अटेक कर रहे हैं, वो बेहग धीमी रफ्तार से आगे बढ़ रहे हैं, ता कि कम से कम योगरेनी सैनिक मारे जाए, योगरेन की सेना अभी तक रूस की फर्स डेफेंस लाइन को भी नहीं छूपाई है, जबकि जैलैंस्की अभी भी दावा कर रहे हैं, कि योगरेन का काउंटर अटेक रूस पर भारी पड़ रहा है पोटिन अपने जनरलों के साथ पूरा हिसाब लगा चुके हैं, कि योगरेन को कब तक युद्ध में खीचना है, क्योंकि रूस को अच्छी तरह से असास हो चुका है, कि अगर इस वक्त जंग रोकी, तो योगरेन को जिन्दा होने का मौका मिल जाएगा, और नैटो भी र रूस के खिलाफ और ज्यादा बेहतर क्यारी में जोड़ जाएगा, इसलिए पुतिन ताबर तोड हमले पूर्वी योगरेन पर कर रहे हैं, अगर 4 जून से हिसाब लगाएं, जिस दिन से योगरेन ने रूस के खिलाफ कांटर अटेक शुरू किया था, तो अब तक योगर पचोता व काच्टी गिरोएफ उक्राइने वजविदिनी सिवद्नी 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 नियो नाचिस्ति, पस्लेदिशे गित्लर हैं, जैलन्स की भले ही पूर्वी योगरेन में अपनी जीत के दावे करें, लेकिन वाख मोट, क्राइमिया, डॉनबस, डॉनस, खेर्स खार्कियो, मिकोला, जापुराजिया और लोहांस कोबलास्त ये वो इलाके हैं जहां योगरेन रूस के खिलाब सबसे जादा हमले कर रहा है, लेकिन दिक्कत ये है कि योगरेनी से ना अभी तक रूस की फ़र्स डिफेंस लाइन को टच तक नहीं कर पाई है, इसलिए अब कहा जाने लगा है कि चार हफते से चल रहा योगरेन का काउंटर अटैक फेल हो चुका है, इधर जिस तरह से योगरेन के जनरल जालुजनी अमेरिका के बोल खोल रहे हैं, उससे साब पता चलता है कि योगरेन अब हार की कगार पर पहुंच चुका है